दोस्तों, welcome back to my YouTube channel sumitra_sharma_vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ मैं रात का आठ बजे से और आप लोग देख सकते हैं मैं <laughs> शावर कर रेडी हो चुकी हूँ और मैं जाने वाली हूँ आज मेला देखने के लिए। और ज़्यादा बकबक ना करते हुए हम ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। चलिए, मैं देखिए मेला के लिए निकल चुकी हूँ बाइक में अपने पति के साथ, लेकिन मैं उधर मम्मी के साथ जाने वाली हूँ और मैं मेला आ पहुँच गई हूँ, आप लोग देख सकते हो। और क्या ही बताऊँ, मेला आकर इतनी अच्छा लग रहा है ना, आप लोग देख सकते हो मम्मी लोग इधर आए हैं और मैं देख रही थी शूज़, और इतनी अच्छे अच्छे शूज़ आए थे ना, क्या ही। और मेला लगा हुआ तो तीन दिन हो चुका था ऑलरेडी, और मैं एक बार भी मेला देखने नहीं गई थी क्योंकि हमारे घर के बिल्कुल सामने ही मेला लगा था। और आप लोग देख सकते हैं इतनी अच्छी अच्छी स्वेटर आए हैं ना, और मुझे ये वाला स्वेटर बहुत पसंद आ रहा था, लेकिन मैंने नहीं लिया क्योंकि और भी मेला को ख़त्म होने में पाँच दिन बाकी था गाइस। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर पालंग इतनी अच्छी अच्छी आई है और काठ का पालंग, और इधर है कुछ क्या पता नहीं किसका पालंग बोलते हैं, यह सब टेबल वेबल सोफा सोफा सब आया था सब। और हम फिर वहाँ से आ गए इधर मीना बाजार में। आप लोग देख सकते हो मीना बाजार में इतना शोर था, इतना शोर था कि क्या ही बताओ, कान फटने वाला था मेरा। और आप लोग देख सकते हैं सब कितने लोग देख रहे थे और मैं उसके बीचों बीच में खड़ी थी। और आप लोग देख सकते हैं ये कितनी डेंजरस तरीके से घूर रहा था, मैं बिल्कुल उसमें तो उठने वाली नहीं थी। हाँ, मैं उठने गई टिकट काट के इस एक नाव पे, क्योंकि मैं इस नाव पे कभी नहीं उठी थी, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों डर लगता है, सब चीज़ों में उठने डर लगता है। और मैं इतना <laughs> खुश होकर जा रही थी ना, क्या ही बताऊँ। आप लोग देख सकते हो जाकर मैंने सीट ले लिया अपना और मैं अब झूला झूलने वाली थी इसमें, माय गॉड। और मैं इतनी खुश हो रही थी ना, पहले तो झूला झूलने वाली हूँ और मैं उसे बोल रही थी अच्छी तरीके से दिखा, मुझे भी दिखा, और भी मुझे ये नहीं हो रहा था तो इसलिए मैं खड़ी हो गई और मुझे देख लो देख लो बोल रही थी। और आप लोग देख सकते हैं मैं बहुत खुश हूँ। लेकिन हाँ, अब होता है स्टार्ट अपना जो है झूला झूलने का। जैसे जैसे मैं झूला झूलने लगी, जैसे जैसे मैं झूला झूलने लगी ना, झूलते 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 थोड़ा थोड़ी देर तो अच्छा लग रहा था, लेकिन उसके बाद जो झूलने लगा माय गॉड, मैं तो डर के मारे मैं तो इतना चिल्ला रही थी, इतना चिल्ला रही थी, आप लोग देख सकते हो। जब वो जाता है तो ठीक है, आने के वक्त ना इतना डर लगता है, मुझे पता नहीं क्या हो जाता है। दोस्तों उसके बाद मैं आई हूँ वहाँ झूला झूल के, फिर मेरा फेवरेट जगह पे आई, वो चीज़ ना खाऊं तो क्या ही है।
और मैं खाने लगी पानी पूरी, आप लोग देख सकते हो। और टेस्ट ना इतना ये था कि नमक भर भर के डाला था, और मैं नमक बहुत कम खाती हूँ, आप लोग को पता नहीं है शायद। और बहुत नमक था तो मैं उसे बोल रही थी कि नमक इतना ज़्यादा क्यों डाले हुए हो, तो उन्होंने पानी थोड़ा और ज़्यादा डाला उसमें। फिर उसके बाद खाने लगी और मैं मुंह बहुत बना रही थी सच में, और मैं गपा गप गपा गप गपा गप खाती गई खाती गई। और आप लोग इतने ठंड में भी गोलगप्पे खाते हो या नहीं बताना ज़रूर, लेकिन मैं खाती हूँ, बहुत अच्छा लगता है मुझे गोलगप्पे खाना। और मैं बहुत सारा गोलगप्पे खाई। जैसे कि दोस्तों मैं भुक्कड़ हूँ, भुक्कड़ होने के नियम तो पालन करना पड़ेगा ही। और आप लोग देख सकते हैं बहुत चीज़ें देख रही थी और उसमें मैं खाए भी। और इधर आई उसके बाद ये आप लोग देख सकते हैं बांस का चीज़, बेम्बो का चीज़ जो होता है वो सब कुछ इधर था और मैं देख के बहुत खुश हो रही थी। उसके बाद फिर मैं खाने लगी मटका चाय, और वो कैसे छोड़ सकती थी, वो मेरा फेवरेट है, तो मैं मटका चाय भी खाने लगी। बहुत ही टेस्टी था दोस्तों। और खाने के भुक्कड़ होने के साथ साथ मैं चली गई फिर से होटल, और होटल में जाके मैंने पास्ता ऑर्डर किया और पास्ता मैंने खाया। उसके बाद मैंने ज़्यादा कुछ नहीं देखा, कुछ कुछ सामान लिया मैंने भी, उसके बाद मैं घर चली गई। तो दोस्तों आप लोगों को मेला कैसा लगता है जाने में ज़रूर बताना, और मेला जाना मुझे बहुत पसंद है। Thank you for watching, bye bye, good night.